आज हम आपको बताने वाले हैं कक्षा 12 अध्याय 5 सांतत्य एवं अवकलनीयता के बारे में, जिसका कुछ सवाल हमारा पिछले वीडियो में आ चुका है, क्वेश्चन नंबर 1 से 6 तक। आज हम आपको क्वेश्चन नंबर 7, 8 और 9 पे डिस्कस करने वाले हैं और बताने वाले हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। तो आइए हम बता देखते हैं कि हमारा सवाल क्या कह रहा है। कह रहा है कि f के सभी असातत्य के बिंदुओं को ज्ञात कीजिए जबकि f निम्नलिखित परिभाषित है। ठीक है, जिसमें पहला सवाल दे रहा है कि एफ एक्स का मान बराबर है मॉड एक्स प्लस तीन, यदि x का मान क्या हो less than or equal to, देखिए लेस देन और आर इक्वल टू माइनस तीन, अर्थात कह सकते हैं कि x का मान जो है बराबर हो माइनस तीन के या फिर उससे छोटा हो, तो क्या होगा मॉड x प्लस तीन होगा। और माइनस टू एक्स कब होगा, यदि x का मान ग्रेटर देन माइनस तीन हो और लेस देन कितना हो तीन हो। तीसरा दे रहा है यदि हमारा x का मान ग्रेटर देन और इक्वल टू तीन हो और सिक्स एक्स प्लस कितना होगा टू होगा। तो इसमें देखिए दो चीज़ देखने वाली है, यहाँ पे भी इक्वल मिल रहा है और यहाँ पे भी इक्वल मिल रहा है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे दो सवाल है, किस पे, x इक्वल टू माइनस तीन पे और x इक्वल टू तीन पे। तो आइए हम पहला देखते हैं x इक्वल टू माइनस तीन पे। ठीक है, तो x इक्वल टू माइनस तीन पर ये हल कर रहे हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सात। ठीक, x इक्वल टू माइनस तीन पे हमने पिछले वीडियो में देखा है कि किसी भी चीज़ पे सांतत्य ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट लेते हैं, राइट हैंड लिमिट लेते हैं और उसके बाद मुख्य मान, अगर तीनों बराबर आ जाए तो हम कह देंगे कि वो फंक्शन जो है वो सांतत्य है। ठीक है, अगर नहीं आए तो हम क्या कहते हैं सांतत्य नहीं है। तो देखिए यहाँ पे x इक्वल टू तीन पे ले रहे हैं, तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए हम लोग क्या कर रहे थे, लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए जो मान दिया रहता है उसके लिए मानते हैं, माना x का मान, देखिए जो दिया रहता है किस पे, जितना दिया रहता है उतना माइनस एच। ठीक है, लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए, राइट हैंड लिमिट के लिए क्या करते हैं, प्लस एच करते हैं। देखिए अब जब अगर हम देखिए x की जगह पे माइनस तीन कर दें, यहाँ पे से माइनस तीन से माइनस तीन कैंसल, h बचा कितना जीरो, तो क्या देंगे तब h का मान जीरो होगा। ठीक है, अब देखिए जब इतना हो रहा है तो हम क्या कह सकते हैं कि limit x tends to minus three minus, देखिए ये माइनस थ्री वैल्यू है और ये minus three left hand limit के लिए है, तो हम क्या कह देंगे एफ एक्स, और इसका मान जहां जहां पे एक्स देगा तहां तहां पे हम क्या करेंगे माइनस थ्री माइनस एच रखेंगे। तो देखिए x equal to less than, देखिए माइनस थ्री माइनस का मतलब है कि x का मान क्या हो लेस देन माइनस थ्री हो, उसके जगह पे क्या दिया हुआ है मॉड एक्स प्लस थ्री। तो देखिए लिमिट हम क्या करते हैं h करते हैं जीरो की ओर, और ये जो हो रहा है इस मॉड है मॉड, तो यहाँ पे क्या रखेंगे x है मॉड x, तो वहाँ पे माइनस थ्री माइनस एच और प्लस क्या है थ्री है। अब देखिए हम जानते हैं कि मॉड से कोई भी वैल्यू बाहर निकलती है तो उसका मान प्लस होता है, तो यहाँ पे देखिए जो लिमिट दे रहा है H tends to zero, h tends to zero, ये जो वैल्यू होगी प्लस तीन ये भी होगा और प्लस एच और प्लस तीन, तो तीन तीन छः प्लस एच, तो जीरो रखेंगे, एच को जीरो कर देंगे तो कितना होगा, एच का मान हमें मिला left hand left hand limit का मान कितना मिला, सिक्स मिला। अब हम राइट हैंड लिमिट के लिए देखते हैं, राइट हैंड लिमिट के लिए इसके लिए हम मानते हैं, माना x का मान जो दिया रहता है वैल्यू उतना प्लस एच, तो माइनस थ्री पे देखना है तो माइनस थ्री प्लस एच, और जब हम x को जीरो क्या करेंगे, माइनस तीन करेंगे, तब क्या होगा, एच का मान हमें जीरो मिलेगा। ठीक है, बात समझ आ रही है। अब देखिए तो limit x tends to minus three plus, plus का मतलब ग्रेटर देन माइनस थ्री, ध्यान रहे, ये होगा एफ एक्स, और ये हम कह देंगे कि limit h tends to zero, अब ग्रेटर देन प्लस थ्री, देखिए ग्रेटर देन क्या दे रहा है, माइनस थ्री, तो ग्रेटर देन यहाँ पे देखिए x ग्रेटर देन माइनस तीन पे इसका मान कितना मिल रहा है, माइनस टू एक्स मिल रहा है, तो माइनस टू और एक्स के जगह पे क्या रखना है, माइनस तीन प्लस एच, तो माइनस टू माइनस तीन प्लस एच, बूढ़ा कर दें तो माइनस माइनस प्लस, ऊपर लिखते हैं, आ जाइए यहाँ पे, तो हमारा जो लिमिट का मान दिया हुआ है x टेंस टू, देखिए लिमिट बराबर कितना दिया हुआ है, एच टेंस टू जीरो और माइनस दो तिहाई प्लस छः और माइनस एच, तो एच को जीरो भी कर दें तो हमारा मान कितना मिला, एच मिला, किसका, limit x tends to minus three plus का मान, मतलब लेफ्ट राइट हैंड लिमिट का मान। अब हम मुख्य मान देखते हैं x इक्वल टू माइनस तीन पर, तो x इक्वल टू माइनस तीन पे हमारा मुख्य मान यही है, है ना, तो हम कह देंगे कि एफ एक्स का मान क्या दिया हुआ है, मॉड एक्स प्लस तीन, ठीक, तो हम x यहाँ पे रखना है कितना, माइनस तीन रखना है, तो इसमें भी माइनस तीन प्लस तीन, हम जानते हैं कि मॉड की वैल्यू बाहर निकलती है तो प्लस हो जाती है, तो तीन प्लस तीन इक्वल टू छः। तो देखिए left hand limit, left hand limit, right hand limit और मुख्य मान तीनों बराबर है, तो बोल देंगे चूंकि लेफ्ट हैंड लिमिट बराबर है राइट हैंड लिमिट के और ये बराबर है किसके, मुख्य मान के, तो हम कह देंगे कि ये चूंकि इसलिए x इक्वल टू माइनस तीन पर फलन सतत है, फलन सतत है। ठीक है, अब इसी का दूसरा पार्ट हम करने वाले हैं, कह रहा है कि x इक्वल टू किस पे, तीन पे, तो आप लिख लीजिए, हम मिटाने वाले हैं। अब देखिए इसी का क्या कह रहा है, दूसरा पार्ट क्या कह रहा है कि x इक्वल टू तीन पर, तो x बराबर तीन पर, तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए जो वैल्यू दिया रहता है उसके लिए मानते हैं, माना x बराबर जो वैल्यू तीन है तो तीन minus h, left hand limit के लिए हमेशा क्या लेते हैं, माइनस एच। अब देखिए जब हम x को क्या करें, तीन करें, तब h कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो limit x tends to three minus, three पे दे रहा है तो थ्री माइनस एफ एक्स। अब देखिए थ्री माइनस अर्थात x is less than तीन, x is less than तीन कितना मिला, देखिए छोटा हो तीन से तो कितना मिल रहा है, माइनस दो एक्स मिल रहा है। तो limit h tends to zero और माइनस टू एक्स की जगह पे क्या रखना है, तीन माइनस एच, तो गुणा कर दिया जाए, limit h tends to zero minus छः प्लस एच और जीरो कर देंगे तो माइनस छः, ठीक है, एच को जीरो कर दिया तो माइनस छः। अब राइट हैंड लिमिट के लिए देखते हैं, राइट हैंड लिमिट के लिए मानते हैं जो वैल्यू दिया रहता है, कितना वैल्यू दिया तीन, तो उतना ही देखिए तीन और प्लस एच, राइट में क्या करते हैं प्लस लेते हैं। तो यहाँ पे भी आप लिखेंगे जब x का मान तीन तब h का मान कितना जीरो। तो देखिए लिमिट x tends to तीन माइनस एफ एक्स, तीन माइनस का मतलब लेस देन कितना हो, ये तीन माइनस नहीं है, कितना है तीन प्लस है, ठीक है, तीन प्लस अर्थात ग्रेटर देन तीन के लिए। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि x का मान कितना है, ग्रेटर देन तीन पे मान कितना है सिक्स एक्स प्लस टू है। तो वहाँ पे हम रखेंगे limit h tends to zero और ये मान जो दे रहा सिक्स, एक्स के जगह पे रखना है तीन प्लस एच और लास्ट में कितना दिया हुआ टू दिया हुआ है। तो यहाँ से आप ऊपर आइए, ठीक है, बराबर कितना दे रहा limit h tends to zero छत्री अट्ठारह प्लस छः एच और प्लस दो, अगर एच को जीरो कर दें तो अट्ठारह प्लस जीरो प्लस दो इक्वल टू बीस। यहाँ पे दो ही चीज़ देखना अभी कि लेफ्ट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं है किसके, राइट हैंड लिमिट के। तो हम कह देंगे कि एक्स इक्वल टू तीन पर मुख्य जो मान है वो सतत नहीं है। तो बोल देंगे चूंकि लेफ्ट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं है किसके, राइट हैंड लिमिट के, इसलिए x इक्वल टू तीन पर फलन सतत नहीं है, फलन सतत नहीं है, ठीक है। चलिए अब दूसरा सवाल देखते हैं, आप मिट, आ, मिटा रहे हैं इसको, देखते हैं अगला सवाल। अब हमारा दूसरा सवाल जो है क्वेश्चन नंबर आठ, वो कह रहा है कि एफ एक्स का मान है मॉड एक्स अपॉन एक्स, यदि x is not equal to zero, not equal to zero जब दिया हो तो आपको सबसे पहले क्या करना है, उसका मान होता है लेस देन के लिए और ग्रेटर देन के लिए, मतलब बराबर नहीं है तो या तो छोटा हो गया तो बड़ा होगा, ठीक है। तो हम कह देंगे जब जीरो से छोटा हो तभी भी यही होगा और जीरो से बड़ा हो तभी भी यही होगा, लेकिन बराबर के लिए क्या है मान जीरो दिया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर आठ का सॉल्यूशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ का हल देखिए, ठीक, तो लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए सबसे पहले ले लें जो मा, मान दिया हुआ है, लेफ्ट हैंड limit के लिए तो जो मान दिया रहता है किस पे हमें देखना है, x इक्वल टू जीरो पर, x इक्वल टू जीरो पर, देखिए जीरो है ना, इस पे इक्वल देखना सबसे पहले। तो देखिए x इक्वल टू जीरो पर लेफ्ट हैंड limit, तो मान लेते हैं जो x का मान दिया रहता है, जो मान है उतना माइनस एच, तब x का मान हम जीरो करते हैं तो जब तब कितना होगा, देखिए जब हम x का मान जीरो करेंगे तब हमें क्या मिलेगा, h किसकी ओर, सिमिलरली पिछले जैसे h zero की ओर जाने लगेगा। तो limit x टेंड्स टू क्या लेंगे, zero minus f x, zero minus मतलब जीरो से छोटा या बड़ा हो, क्या दे रहा है ये देखिए, बड़ा नहीं छोटा हो, तो यही मान दे रहा है। उसके जगह पे हम क्या रखना है बता रहे हैं आपको, h tends to zero mod x है, लेकिन x के जगह पे हम रखना है जीरो माइनस एच। अब नीचे क्या रखना है, एच, इसको इसको भी रख दें जीरो माइनस एच। बस समझ आ रही है, ऊपर वाली वैल्यू कितनी होगी, माइनस का मॉड में है तो प्लस एच, limit रख दिया जाए पहले, और नीचे है माइनस एच, एच से एच कैंसिल, माइनस वन, और जब एच रहेगा ही नहीं तो मान कितना होगा, माइनस वन ही होगा। अब हम राइट हैंड limit के लिए देखते हैं, किसके लिए, राइट हैंड limit के लिए, ठीक है। तो राइट हैंड limit के लिए जो हम मानते हैं, माना यक्स का मान जितना वैल्यू पे देखना रहता है उतना plus h, zero plus h, ठीक है। जब x का मान जीरो तब h का मान जीरो। तो इसमें देखते हैं, ध्यान दीजिए, limit x tends to zero plus f x, इसमें भी क्या है, जीरो प्लस के लिए, मतलब नॉट इक्वल टू है तो जीरो प्लस के लिए यही है, तो मॉड में zero plus h upon zero plus h, तो जीरो प्लस एच कितना होगा, देखिए जीरो प्लस एच मतलब एच अपॉन एच, तो एच से एच कैंसिल, मान कितना मिला, वन मिला। अब देखिए दोनों ही बराबर नहीं है तो हम क्या कह देंगे, x इक्वल टू जीरो पर मुख्य मान जो फलन है वो सतत नहीं है। देखिए x इक्वल टू जीरो पर तीनों अलग अलग मिल रहा है, मुख्य मान भी हमारा कितना मिल रहा है, देखिए एफ एक्स का मान x इक्वल टू जीरो पे जीरो, तो तीनों मान सतत नहीं है, तो बोल देंगे चूंकि x इक्वल टू जीरो पर लेफ्ट हैंड limit बराबर नहीं है राइट हैंड limit के, इसलिए फलन सतत नहीं है, सतत नहीं है, ठीक है, बात समझ आ रही है। अब देखिए तीसरा सवाल हम देखते हैं, लिख लीजिए, मिटा रहे हैं, ठीक। देखिए हमारा नौ नंबर कह रहा है, नौ नंबर एफ एक्स का मान दिया हुआ है x is not equal to zero के लिए सिमिलरली वैसे ही है, ठीक। आ, बस या जो मॉड ऊपर दिया हुआ था मॉड नीचे दे दिया है, सिमिलरली वैसे ही आपको लगाना है। तो हम क्या कह देंगे, x इक्वल टू जीरो पर, x इक्वल टू जीरो पर, क्योंकि इक्वल दे रहा है जीरो पर, तो लेफ्ट हैंड limit के लिए, लेफ्ट हैंड limit के लिए तो हम अभी बताए हैं कि उसके लिए मानते हैं यक्स का मान जितना वैल्यू दिया रहता है उतना माइनस एच।
जब x का मान ज़ीरो कर दिया जाए तब h का मान कितना होगा, ज़ीरो होगा, ठीक है। तो limit x tends to क्या होगा, ज़ीरो माइनस एफ एक्स, तो limit h tends to zero, और ये वैल्यू जो दे रहा है मॉड वाला उसके जगह पे हम क्या रखना, ज़ीरो माइनस एच, तो ऊपर होगा ज़ीरो माइनस एच, ये बस ऐसे ही ब्रैकेट में, नीचे वाला मॉड में ज़ीरो माइनस एच। तो देखिए ऊपर वाला तो माइनस एच होगा, ऊपर वाला क्या होगा माइनस एच, क्योंकि मॉड में नहीं है, नीचे वाला प्लस होगा, तो एच से एच कैंसिल, माइनस वन। ऐसे ही हम राइट हैंड साइड के लिए, राइट हैंड लिमिट के लिए ले लें, राइट हैंड लिमिट के लिए तो ध्यान दीजिए इसके लिए भी मानेंगे हम, माना x का मान ज़ीरो जो दिया पॉइंट उतना प्लस h, जब x का मान ज़ीरो तब h का मान भी ज़ीरो, ठीक। आइए ऊपर देखिए, तब हम क्या करेंगे, limit x tends to zero plus f x, तो limit h tends to zero और नॉट इक्वल टू, देखिए जीरो प्लस का मतलब क्या है, जीरो के बराबर नहीं है, बड़ा है, तो जीरो के बराबर नहीं है, बड़ा या छोटा कुछ भी हो सकता है, इसके लिए मान यही दिया हुआ है। तो हम क्या कह देंगे कि zero plus h upon mod में जीरो प्लस एच, तो ये भी होगा ऊपर एच टेंस टू जीरो, ऊपर हो जाएगा एच और नीचे हो जाएगा एच, एच से एच कैंसिल, मान मिला वन। अब हम देखते हैं कि लेफ्ट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं है राइट हैंड लिमिट के, तो बोल देंगे चूंकि लिमिट लेफ्ट हैंड लिमिट जो है बराबर नहीं है राइट हैंड लिमिट के, इसलिए फलन x इक्वल टू ज़ीरो पर सतत नहीं है, सतत नहीं है। कोशिश है कि आपको समझ में आए, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।